तुलसी का पौधा आप सबके घर में होगा येस इसे गौड़ेस लक्ष्मी भी कहा जाता है और इसकी मेडिसन वेल्यू भी आपकी दादी पर दादी और ममी ने बताई होगी चाय में डालो इसका पानी पियो वास्तु के साबसे भी ये बहुत ही पवित्र पौधा है और ये साब यानि उत्तर दिशा में ऐस्त यानी पुर्व दिशा में और नॉर्थीस्ट यानि उत्तर पौध दिशा में यह तीन दिशाओं में डेफिनलटलि आतले टॉल्सी के बावता झाहिए वह साओद इस्ट, साओर मतल़ मतलब बश्चिम बलड धुल यानिपकी पुरुख दिशा जो कि अगनी की दिशा होती है वहां पर कभी भी आपको अपना तुलसी का पादा नहीं लगाना चाहिए इसके इलावा आपको जब भी तुलसी का पादा लगाना है तो उसे और नमर पे और मतलब तीन, एक, पाँच, साथ ऐसे नमर में लगाएंगे, ओके, दो, चार्ट, छे नमर में कभी भी नहीं लगाएंगे बहुत important जब भी आप तुलसी का पदर लगाएं तो ground पे जमीन में नहीं लगाएंगे उसे हम किसी pot में किसी गमले में लगाएंगे और उस गमले को भी हम raised platform पे रखेंगे जमीन में नहीं रखेंगे maintenance के लिए सबसे important चीज है इसके आसपास गंदगी नहीं होने चाहिए साफ सुतरा होना चाहिए इसके पत्ते रोज रिफ्रेश करें अगर सूप गया तो उसको निकाल दिया जाए और आसपास जाडू ना कच्रा ना पोचा ना डास्ट में वाश्रूम ओके आप घर के अंदर हम तुल्सी के पौदा के आसपास कभी कांटेदार पौधे नहीं रखते हैं हमेशा फूल से खेलेवे पौधे रखते हैं अगर तुल्सी के पौदा की पूजा करेंगे तो एक चीज़ देफिनेटी होगी कि आपकी जो मैरेड लाइफ है आपके दूसरे के जो संबंध है क अच्छे हो जाएंगे आपकी घर में धनसंपत्ती आएगी प्रोस्पेरिटी आएगी और खुशी आएगी